Gujarat के दो दिवसीय दौरे पर गए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कल Kevadia जिले में arogya van का उद्घाटन किया। वन का उद्घाटन करने के बाद पीएम ने arogya van का अवलोकन भी किया। Kevadia के arogya van में औषधीय गुणों से परिपूर्ण पौधों को लगाया जाता है, जो मानव शरीर और स्वास्थ्य मस्तिष्क के लिए लाभदायक है। arogya van प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की दूरदर्शी सोच और दृढ़ इच्छा शक्ति का नतीजा है। 17 एकड़ में फैले इस वन में आयुर्वेदिक और आरोग्य से जुड़े सवा पांच लाख से ज्यादा ऐसे पौधे लगाए गए हैं। arogya van में स्थानीय सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़े कई लोगों को रोजगार भी मिला है। यहां pm modi ने सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़े लोगों से बातचीत की। आत्मनिर्भरता की उड़ान भरने वाली Kevadia की महिलाएं आज स्वावलंबी बनने में जुटी हुई हैं। arogya van में उद्घाटन और दौरे के बाद pm modi ने एकता मॉल का उद्घाटन किया। एकता मॉल का उद्घाटन करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एकता मॉल का दौरा किया। एकता मॉल देश के कई क्षेत्रों से शिल्प और विशिष्ट कलाओं की समृद्ध विविधता को प्रदर्शित करता है। ये मॉल वस्त्रों, लकड़ियों और धातुओं पर उकेरी गई अनोखी भारतीय हस्तशिल्प कला को प्रदर्शित करता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने गुजरात दौरे के दौरान दुनिया के पहले तकनीक आधारित बाल पोषक पार्क का उद्घाटन किया। पार्क का उद्देश्य विभिन्न गतिविधियों के जरिए पोषक भोजन के प्रति जागरूकता फैलाना है। पार्क का उद्घाटन करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी न्यूट्री ट्रेन में सवार होकर पार्क का उन्होंने दौरा किया। दरअसल ये पार्क तकनीक के जरिए सरल तरीके से और खेल-खेल में ही बच्चों को पोषक आहार देने के लिए प्रेरित करता है। चिल्ड्रन न्यूट्रिशन पार्क करीब पैंतीस हजार वर्ग फुट में फैला हुआ है। छोटे बच्चों, महिलाओं और किशोरियों में कुपोषण और एनीमिया को कम करने के मकसद से राष्ट्रीय पोषण मिशन शुरू करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ही Kevadia की दूसरी परियोजनाओं की तरह इस पार्क की भी परिकल्पना की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नर्मदा जिले के Kevadia में सरदार पटेल प्राणी उद्यान का उद्घाटन किया। इसे जंगल सफारी के नाम से जाना जाता है। प्राणी उद्यान का उद्घाटन करने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उसके दौरे पर निकले। पीएम ने जंगल सफारी में स्थित पक्षीशाला का दौरा भी किया। यहां pm modi रंग बिरंगे तोतों के साथ खेलते नजर आए। विंध्या और सतपुड़ा पहाड़ियों से घिरा स्टैच्यू ऑफ यूनिटी में जंगल सफारी कई मायनों में अद्वितीय है। देश विदेश के कई प्रतिष्ठित चिड़ियाघरों से जीवों को यहां लाया गया है। पारिस्थितिक संतुलन को छेड़े बगैर इस पार्क को तैयार किया गया है।
Kevadia में श्रेष्ठ भारत भवन से लेकर स्टैचू ऑफ यूनिटी की 6 किलोमीटर की दूरी तय करने के लिए PM modi ने एकता क्रूज सेवा का शुभारंभ किया। इस यात्रा को 40 मिनट में तय किया जाएगा। इसके अलावा एक अन्य फेरी सर्विस भी है जिसे यूनिटी 2 का नाम दिया गया है। तेज रफ्तार वाली सेवा में 25 मिनट ही इस सफर को पूरा करने में लगेंगे और इसमें एक बार में 25 यात्री ही सफर कर पाएंगे। फेरी सेवाओं के लिए नया गोरा पुल खास तौर से बनाया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने Kevadia में विकास की परियोजनाओं को गति देते हुए 17 परियोजनाओं का लोकार्पण किया। साथ ही 4 नई परियोजनाओं की आधारशिला भी रखी। इसमें navigation channel, new Gora bridge, Khalwadi eco tourism, Ekta nursery और tribal home stay, tribal home stay जैसी परियोजनाएं शामिल हैं। क्षेत्र को होलिस्टिक टूरिज्म स्थल के रूप में विकसित करने के मकसद से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सरदार सरोवर बांध के आसपास डेकोरेटिव लाइटिंग का उद्घाटन भी किया। इसके साथ ही स्टैचू ऑफ यूनिटी की वेबसाइट भी लॉन्च की। ये वेबसाइट हिंदी, गुजराती सहित संयुक्त राष्ट्र की 6 आधिकारिक भाषा में उपलब्ध होगी। इसके अलावा PM modi ने Kevadia मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया। भारत ने कोविड के खिलाफ लड़ाई में एक महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है। पिछले 3 महीने में पहली बार कोरोना के सक्रिय मामलों की संख्या 6 लाख से नीचे पहुंच गई है। वर्तमान में देश में कुल संक्रमितों की मामलों की बात करें, पॉजिटिव की संख्या की बात करें तो वो सिर्फ 7.35% ही सक्रिय मामले हैं, जो पांच लाख चौरानवे हजार तीन सौ छियासी हैं। देश में कोरोना के मामलों में प्रतिदिन गिरावट देखी जा रही है। देश में कोरोना वायरस महामारी से संक्रमित लोगों में से अब तक तिहत्तर लाख तिहत्तर हजार तीन सौ पचहत्तर मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। इसके बाद देश में रिकवरी रेट बढ़कर इक्यानवे दशमलव एक पांच प्रतिशत हो गई है। देश में कोविड से मृत्यु दर घटकर एक दशमलव पांच शून्य प्रतिशत रह गई है। देश में फिलहाल पांच लाख चौरानवे हजार छह सौ सत्तासी सक्रिय मामले हैं। और दुनिया भर में कोरोना वायरस संक्रमण का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। विश्व में इस समय चार करोड़ अट्ठावन लाख बयानवे हजार से अधिक कोरोना संक्रमित हैं, जबकि ग्यारह लाख तिरानवे हजार से ज्यादा लोगों की जानें जा चुकी हैं। वहीं तीन करोड़ बत्तीस लाख अड़तीस हजार से अधिक लोग कोविड से ठीक भी हुए हैं। सक्रिय मामलों की बात करें तो विश्व भर में एक करोड़ चौदह लाख इकसठ हजार से अधिक सक्रिय मामले हैं। सबसे अधिक प्रभावित अमेरिका में संक्रमितों की संख्या तिरानवे लाख सोलह हजार से ऊपर पहुंच गई है, जबकि दो लाख पैंतीस हजार से अधिक लोग अपनी जान गंवा चुके हैं। वहीं ब्राजील में संक्रमण की संख्या बढ़कर पचपन लाख उन्नीस हजार से अधिक हो गई है, जबकि एक लाख उनसठ हजार से ज्यादा लोगों की मौत हो चुकी है।
अमेरिका में राष्ट्रपति पद के चुनाव के मतदान में अब महज चार दिन बाकी हैं। रिपब्लिकन और डेमोक्रेटिक पार्टी की ओर से धुआंधार तरीके से चुनाव प्रचार जारी है। अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप और उनके डेमोक्रेटिक प्रतिद्वंदी जो बाइडेन मध्य पश्चिमी राज्यों में अंतिम पड़ाव के चुनाव प्रचार में जोर शोर से जुटे हुए हैं। जो बाइडेन ने 2016 में 10 अंकों से ट्रंप के लिए मतदान करने वाले राज्य आयोवा में प्रचार किया। यहीं ट्रंप ने चार साल पहले हिलेरी क्लिंटन के लिए बहुत कम मतदान करने वाले राज्य मिनेसोटा में प्रचार किया। अब तक पिचासी मिलियन से अधिक लोग जल्द मतदान कर चुके हैं।